नमस्कार, हमारे YouTube channel Kaushik classes में आपका स्वागत है। आज हम व्याकरण में बोलियां लेकर आए हैं कि बोली क्या होती है, किसे कहते हैं। तो भाषा आपको समझ में आ गई होगी, सी का छोटा रूप की उपभाषा कहलाती हैं बोलियां। तो उसके बारे में हम जानेंगे कि एक सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा के स्थानीय रूप को बोली कहा जाता है, जिसे उपभाषा भी कहते हैं। इसकी परिभाषा होगी कि भाषा का सीमित, अविकसित तथा आम बोलचाल वाला रूप बोली कहलाता है। आपने कहावत भी सुनी होगी कि कोस कोस पर पानी बदले पांच कोस पर वाणी। तो कहने का तात्पर्य कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे बोलियां भी अलग अलग आपको सुनने को मिलती है, क्योंकि आप अलग इलाके में गए तो वहाँ पर की बोली अलग होती है। तो इसमें मैं आपको विस्तार से बताऊंगी कि हिंदी भाषा में कुल अट्ठारह उन्नीस बोलियां हैं, जिसमें हम सबसे पहले लेंगे पूर्वी हिंदी। पूर्वी हिंदी में जैसे कि अवधी बोली जाती है, बघेली है, छत्तीसगढ़ है, ये इधर के ये साइड बोली जाती है। ये कौन कौन सी होती है, जैसे कि लखनऊ और फैजाबाद आदि क्षेत्र में क्या सी होती है, अवधी बोली जाती है, जहाँ का इधर की साइड के इलाके में इस तरह की बोली बोली जाती हैं। अब आता है हमारा पश्चिमी हिंदी। तो पश्चिमी हिंदी में हमारे जैसे कि ब्रज भाषा है और खड़ी बोली है, बागरू है और बुंदेली है, कन्नौजी है आदि भाषाएं बोली जाती हैं। जिसमें कि आपका जो है ब्रज भाषा कहाँ बोली जाती है, मथुरा और आगरा के आसपास के क्षेत्र में और बोली जा रही है। और ये साथ ही इसमें है कि खड़ी बोली है, जैसे कि मेरठ है, बिजनौर है, सहारनपुर है, मुरादाबाद है, इसके आसपास बोली जाती हैं। इसके बाद आता है आपका बिहारी। बिहारी में मगही बोली जाती है, मैथिली है, भोजपुरी है आदि बोली जाती है इधर के इलाके में। फिर आती है आपकी राजस्थान की। राजस्थानी में मेवाड़ी है, मारवाड़ी है, मेवाती है, हाड़ौती है, मालवी है, ढूंढाड़ी है तथा बागड़ी आदि बोली जाती है राजस्थान की तरफ। फिर आता है आपका पहाड़ी इलाका। पहाड़ी इलाके में जैसे पहाड़ी बोली है उत्तरांचल और हिमाचल प्रदेश है, जैसे वहाँ पर बोली जाती है गढ़वाली है, कुमाऊनी है और मंडियाली है आदि बोलियाँ बोली जाती हैं। इसमें दो प्रमुख आपके प्रश्न निकल कर आते हैं कि बोली किसे कहा जाता है या उपभाषा किसे कहते हैं। दूसरा आपका कि भाषा और बोली में क्या अंतर है। तो ये दो मुख्य प्रश्न आपका निकल कर आते हैं। साथ ही आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि रा, राजस्थान में कौन सी बोलियां आती हैं, तो वो आप सारी बता देंगे इस तरह से।
तो ये हुआ आपका बोलियों पर के बारे में। अब हम जानेंगे व्याकरण कि व्याकरण क्या होती है। व्याकरण है कि किसी भी भाषा को आप शुद्ध रूप में लिखने व बोलने से संबंधित नियम व सिद्धांत की जानकारी देने वाला शास्त्र आपका क्या कहलाता है? व्याकरण कहलाता है। अब आप जब तक आपको पूरी तरह से व्याकरण का ज्ञान नहीं होगा तो आप उसे लिखित रूप से कैसे लिख पाएंगे? तो लिखित भाषा में अनुशासन, संयम, नियम व सिद्धांतों का पालन करना पड़ता है, तो वो क्या कहलाता है आपका? व्याकरण कहलाता है कि उसे व्याकरण कहते हैं। व्याकरण के विभाग कितने होते हैं? वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। वर्ण विचार में आपका कि आपको सारे वर्ण याद हैं, जैसे कि आपका स्वर और व्यंजन के लिए है तो एल से लेकर आपको गै से ज्ञानी तक जब आपको इनका ज्ञान है तो आप क्या कर लेते हैं, शब्द बना लेते हैं कि शब्द विचार आ जाता है कि शब्दों का भी ज्ञान आपको हो जाता है, ठीक है। और शब्दों का जब आपको ज्ञान हो जाता है, आप उन्हें लिखना सीख जाता है, तो फिर आप वाक्य विचार भी बना लेते हैं कि वाक्य किस तरह से बन जाएंगे, तो उनका भी आपको ज्ञान होता हुआ चला जाए। तो इनमें आप जब वाक्य बनाएंगे तो उसमें भी आपको क्या है, व्याकरण की आवश्यकता पड़ती है। क्यों? क्योंकि उसमें किस प्रकार से आपको लिखना है, किस तरह की कौन सा चिन्ह लगेगा, कौन सी होनी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें आपको को ध्यान में रखकर लिखनी पड़ती है। तो उस समय हमें व्याकरण की आवश्यकता पड़ती है कि शब्द की ध्वनियों, उसकी उत्पत्तियों, शब्द के प्रकार हैं जैसे उसके विभिन्न परिवर्तित रूपों को वह शब्द के स्रोत आदि के व्याकरण के अंतर्गत ही आते हैं कि आप उसे सही रूप से किस तरह से वाक्य को लिख सकते हैं, तो व्याकरण की उस समय आवश्यकता पड़ती है। तो ये व्याकरण है। अब इसमें आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि vyakaran kise kehte hain, ठीक है, और व्याकरण के कितने विभाग होते हैं, तो इस तरह के प्रश्न आते हैं। अब हम जानेंगे लिपि के बारे में कि लिपि क्या होती है। किसी भी भाषा को कि जिन लिपि चिन्हों में लिखा जाता है उसे लिपि कहते हैं। या आप कह सकते हो कि भाषा की ध्वनियों को जिन लिखित माध्यम से लिखा जाता है उसे लिपि कहते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि जैसे व्याकरण में में हम जब भी कोई वाक्य बनाते हैं तो व्याकरण की सहायता आवश्यक है हमारे लिए, उसी तरह से लिपि की भी आवश्यकता है हमें, क्योंकि हिंदी भाषा जिस लिपि में लिखी जाती है उसे देवनागरी लिपि कहते हैं और देवनागरी लिपि में चिन्हों का होना आवश्यक है, तभी आप उनका मात्राओं को इनको लगा पाते हैं। तो ये है आपकी लिपि, जिसमें क्या मैं बताया कि इसका विकास लगभग 1100 वर्ष पूर्व हुआ था।
और इसे देवनागरी नाम किस तरह से पड़ा वो मैं आपको बताती हूँ कि जैसे कि देवनगर अर्थात काशी में प्रचार के कारण इसे देवनागरी भी कहा जाता है। कुछ विद्वानों का मत यह है इसमें कि कुछ लोगों के अनुसार कि भाई ये नगरों में प्रचलित है, इस कारण से इसे नागरी कहा जाता है। कुछ लोग इसे मानते हैं कि तांत्रिक चिन्ह देवनागर के आधार पर इसलिए देवनागरी कहलाती है, लेकिन ये लिपि हमारे हिंदी भाषा के अंदर आती है तो इसे हम देवनागरी लिपि कहते हैं। इसकी जो प्रमुख विशेषताएं कौन सी होती हैं? इसकी प्रमुख है कि देवनागरी लिपि एक वैज्ञानिक लिपि है। ये स्वर तथा व्यंजन वैज्ञानिक ढंग से इसमें क्रमबद्ध होते हैं। फिर नेक्स्ट है आपका कि इसमें देवनागरी लिपि व्यवहारिक है और इसमें अनेक ध्वनि चिन्हों को शामिल किया जाता है और ये वर्णात्मक होती है और इसमें वर्णों का नाम उच्चारण के अनुसार प्रकट किए जाते हैं कि बताए जाते हैं। तो ये आपकी इसकी देवनागरी की प्रमुख विशेषता है। और इसमें कहा गया है कि जै आप वर्ण जैसा होता है, जैसा लिखा जाता है वैसा ही इसमें बोला जाता है, उसमें अंतर नहीं होता। और हिंदी में प्रत्येक ध्वनि के अलग-अलग चिन्ह होते हैं। जैसे आप मात्राएं लगाते हैं, कहीं पर ओ की मात्रा लगती है, कहीं पे की की मात्रा लगती है, अलग-अलग मात्राएं लगाई जाती हैं, तो वो भी इसी के अंदर आती हैं, देवनागरी लिपि के अंदर आती हैं। तो ये है आपकी लिपि। इसमें आपके प्रश्न पूछा जा सकता है कि लिपि का क्या अर्थ है, हिंदी भाषा में लिपि बताइए, या भारतवर्ष में कौन सी लिपि चल रही है, कि मतलब हमारी जो हिंदी भाषा है उसके अंदर कौन सी लिपि का प्रयोग किया जा रहा है, तो ये आता है इसमें आपका प्रश्न। तो ये थी आपके बोली, व्याकरण और लिपि। तो आपको कैसी लगी, आपको यदि समझ में आई है तो इसको लाइक करें, SHARE करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।